Hello friends, welcome back. दोस्तों, सोमवार आ गया है और अपने साथ लाया है नॉमिनेशंस। जी हाँ, इविक्शन के बाद अब बारी है नॉमिनेशंस की। बिग बॉस ने घर वालों को इस बार ऐसा टास्क दिया है जिसमें नॉमिनेट होना या नॉमिनेशन से बचना सब घर वालों पर ही निर्भर करता है। दोस्तों, इस बार नॉमिनेशंस का तरीका कुछ अलग दिया है बिग बॉस ने। इस टास्क में सभी घर वाले Postman की भूमिका निभाएंगे। हर किसी के पास किसी दूसरे के घर से आया हुआ एक parcel होगा। बिग बॉस ने इसमें कुछ हट के रूल्स बनाए हैं। हर बार जिंगल बजने के बाद अगर किसी Postman ने उसके हाथ में पकड़ा parcel को निर्धारित सदस्य को दे दिया तो वो खुद सीधा-सीधा नॉमिनेट हो जाएगा। लेकिन अगर उसने उस parcel को देने की बजाय गार्डन एरिया में पड़ी भट्टी में डाल दिया तो वो नॉमिनेट होने से बच जाएगा। किसी भी parcel को आग की भट्टी में डालने से पहले उस Postman को parcel को अनरैप करना है और उसमें मौजूद गिफ्ट की घोषणा सभी घर वालों के सामने करनी होगी। इस इमोशनल गेम में सबका सब्र का बांध ऑलमोस्ट टूट रहा था, फिर भी सब हिम्मत से खेल रहे थे। पर Mona ने अपने आप को नॉमिनेट करते हुए Manu को उनका parcel दे दिया। वहीं Lopa, Manu और बानी ने अपने आप को सेव किया। दोस्तों, फिलहाल अब तक के लिए इतना ही। जल्द ही लौटेंगे बिग बॉस के घर की कुछ नई खबरों के साथ। Till then, goodbye and don't forget to subscribe, like and share this video.